हाय गाइस, क्या हालचाल आप सबके। मेरा नाम है संचित और आप देख रहे हैं CA Knowledge Portal. इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं मई 2022 exams के लिए। आप सबको पता है उसकी डेट शीट ICAI ने अनाउंस कर दी है। मैं बात करूं CA Inter की तो इस बार फिफ्टींथ ऑफ मई से एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं CA Inter के, फाइनल के फोर्टीन्थ ऑफ मई से स्टार्ट हो रहे हैं और वहीं Foundation की बात करूं तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई से एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं। तो इस बार काफ़ी अच्छा किया ICAI ने स्टार्टिंग में, आ, काफ़ी पहले ही अपनी डेट शीट अनाउंस कर दी ताकि आपको क्लैरिटी रहे कि क्या आपके पास नंबर ऑफ डेज रह गई हैं। तो रफली मैं बात करूं इस समय से आपके पास 100 डेज बचते हैं to prepare for your exam. 100 days आपके पास बचते हैं टू प्रिपेयर, क्योंकि आखिरी के मैं 5-10 दिन मान के चलूंगा, वो तो फाइनल डे रिवीजन होती है। अब इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 100 days study plan for CA Inter students. मैं पहले इस वीडियो में CA Inter वालों बच्चे के साथ बात करूंगा, एक अलग से वीडियो बनाऊंगा Foundation वालों के साथ बात करने के लिए। CA Inter students को अब आखिरी के 100 डेज में कैसे प्रिपरेशन करनी हो, हम पूरी डिटेल डिस्कशन करेंगे। अगर आप एक ग्रुप कर रहे हो तो एक ग्रुप वालों की बात अलग करते हैं और बोथ ग्रुप्स वालों की बात अलग करते हैं। साथ साथ बोथ ग्रुप वाले बच्चे जिनको थोड़ा सा डाउट है कि हम आठों पेपर की तैयारी कर पाएंगे, तो ऐसे ख्याल आते हैं दिमाग में कि हम ऐसा करते हैं ग्रुप 2 के 2 पेपर की तैयारी कर लेते हैं, 3 पेपर की तैयारी कर लेते हैं, तो उनके बारे में भी बात करूंगा। वीडियो को लास्ट तक देखना, आपका केस कहीं ना कहीं इस वीडियो के अंदर फॉल कर जाएगा। पहले बात करते हैं सबसे पहले उन स्टूडेंट्स की जो एक ग्रुप की प्रिपरेशन कर रहे हैं। देखिए, अगर आप एक ग्रुप की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपने अपने रिजल्ट के बाद तैयारी स्टार्ट कर दी थी, तो मेरे हिसाब से आपकी प्रिपरेशन का मेजॉरिटी पोर्शन तो खत्म हो, हो गया होगा। ऑलमोस्ट 80% आपकी तैयारी, first I am talking about first time study, आप क्लासेस देख रहे हैं, उसके साथ साथ फर्स्ट टाइम रिवीजन कर रहे हैं, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की खत्म हो जाएगी। मैं खुद अपने बताऊं, हमारे जो मई 22 के बैचेस थे उसमें ग्रुप 1 ऑलमोस्ट खत्म हो गया है। हद से हद आपका टैक्सेशन शायद थोड़ा चल रहा हो, आपका कॉस्टिंग चल रहा हो, जो थोड़े लेंथी सब्जेक्ट हैं वो शायद चल रहे हो। In any case I still know a lot of students जिन्होंने सही समय पे अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी थी। तो मैं मान के चलता हूं इवन if आप अपनी प्रिपरेशन के लास्ट में नहीं है तो 100 डेज में पहला टारगेट तो जो आपको अपने लिए सेट करना है वो ये सेट करना है दैट आपको अपनी जो भी क्लासेस हैं, जो भी फर्स्ट टाइम आप रिवीजन कर रहे हो क्लासेस के साथ साथ, वो खत्म करनी है फेब्रुअरी एंड तक। फेब एंड का टारगेट लगा लो, अभी से आपके पास लगभग 35 दिन है आपके पास, तो आपको किसी भी तरह आपका बचा हुआ जो भी क्लासेस का कंटेंट है वो खत्म करना है, जिस भी सब्जेक्ट का रह गया। अगर आप ऑलरेडी कुछ सब्जेक्ट्स खत्म कर चुके हैं, कुछ सब्जेक्ट्स रह गए हैं, तो जो सब्जेक्ट्स आप कर चुके हैं उसको side by side simultaneously revise करना शुरू कर सकते हैं। अदरवाइज फेब एंड अपने दिमाग में डाल लो, ठीक है जी। तो स्टार्टिंग के तो मैंने आपको बता दिए। फेब एंड के अंदर अगर आप अपने ग्रुप 1 की क्लासेस खत्म कर लेते हैं, साथ साथ पहली बार उसकी जो रीडिंग करते हैं, मैं आपको पहले बताता ही रहता हूँ वीडियो के अंदर कि फर्स्ट टाइम जब आप, अ, सब्जेक्ट पढ़ते हो ना, साथ साथ ही उसके चैप्टर वाइज टेस्ट देते रहने चाहिए, डेली रिवीजन करते रहनी चाहिए, तो वो सब फेब एंड में अगर आप कर लेते हैं, उसके बाद आपके पास अप्रैल मार्च और 15 दिन मई के रह जाएंगे। ठीक है जी, इन 15 दिन मई वालों को बाद में डिस्कस करते हैं, पहले अप्रैल और मई की बात करें। रफली 60 डेज बचते हैं आपके पास after you have completed your classes. इस 60 डेज को मेरे हिसाब से आपको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेना चाहिए। पहले 40 डेज का पीरियड रखना चाहिए विच इज 1 मार्च से 10 अप्रैल, फिर 20 डेज का आपको स्लॉट रखना चाहिए विच इज अप्रैल के रिमेनिंग डेज 11 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक। इन 40 डेज में आप अपनी सेकंड रिवीजन करेंगे। सर सेकंड कैसे हो गई? पहले रिवीजन तो आपने क्लासेस के साथ साथ ही करी ना, डेली बेसिस पे क्लास देखते हो और उतना रिवाइज करते हो, उसको मैं फर्स्ट रिवीजन कहता हूं। तो ये वाली रिवीजन अब होलिस्टिकली जब आपकी क्लासेस हो चुकी हैं आप 40 डेज टारगेट करेंगे। 4 सब्जेक्ट्स हैं तो रफली 10 डेज होंगे, but that does not mean कि 10 डेज अगर एक सब्जेक्ट को दे रहे हो तो सवेरे से लेकर शाम तक उसी सब्जेक्ट को पढ़ो। आप इसको भी 20-20 डेज के दो स्लॉट में बांट लो, 20-20 डेज, और यहां पर क्या करो, दो दो सब्जेक्ट उठा लो, क्योंकि सारा दिन एक सब्जेक्ट करना is not a good strategy, मैं कभी भी उसको एडवोकेट नहीं करता। तो आप 20 डेज का, अ, स्ट्रेटजी बना लो 1 मार्च से 20 मार्च तक, जिसके अंदर एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट उठा लो, लेट्स से अकाउंटेंसी, और एक टैक्स यानी कि, अ, जो थोड़ा लॉ वाला सब्जेक्ट है वो उठा लो। सिमिलरली अगले 20 डेज के अंदर एक कॉस्ट उठा लो और एक लॉ उठा लो। लॉ क्योंकि कंपैरेटिवली छोटा सब्जेक्ट होता है तो यहां पर आप, आपको लगता है 20 दिन नहीं लगेंगे, 15 दिन लगेंगे, तो 5 दिन एक्स्ट्रा टैक्स को दे देना, क्योंकि टैक्स आपको पता है वेटेज में काफी ज्यादा है। तो इस तरह से आपको अपना 20-20 दिन का स्लॉट बांट देना है और सवेरे से लेकर शाम तक आपको इस तरह से टाइम डिवाइड करना है कि आप, मैं दिन में 5 घंटे 6 घंटे इस सब्जेक्ट को दूंगा, 5 6 6 घंटे इसको दूंगा। अब 20 दिन के अंदर आपको डिटेल में चैप्टर वाइज हर चीज की रिवीजन करनी है। इस रिवीजन में जो ये 40 डेज की रिवीजन करोगे, इस रिवीजन के अंदर आपको, मैं ये नहीं कहूंगा सारे क्वेश्चंस करने हैं, अगर आपने अपनी पहली रिवीजन के दौरान कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कर रखे हैं तो सारे जो भी हाईलाइटेड क्वेश्चंस हैं आपके वो करो। अगर पहली रिवीजन में आपने बिल्कुल भी कुछ नहीं किया, कुछ हाईलाइट नहीं किया, तो I would recommend majority question इस रिवीजन में करने की कोशिश करनी है। तो ये रिवीजन टाइम लेगी, यहाँ पर हर चैप्टर को टाइम देना है, इसलिए मैंने twen-, uh, ten ten days पर सब्जेक्ट को अलॉट किया है। यहाँ पर इस रिवीजन के करने के दौरान आपने जो भी क्वेश्चन बैंक है पास्ट ईयर के, अगर आपके, अ, क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड पास्ट ईयर का RTP, MTB, अ, पास्ट ईयर क्वेश्चन, वो भी आप चैप्टर वाइज इसी के साथ साथ ही करते चलने जाना। जैसे मैं अपनी जीएसटी के अंदर क्वेश्चन बैंक देता हूं, इनकम टैक्स के अंदर इतने सारे क्वेश्चंस देता हूं जो होमवर्क में भी दिए जाते हैं आपको। तो अगर आपने पहली बार नहीं करे हैं तो मेक श्योर इस रिवीजन में आप डिटेल में क्वेश्चंस वगैरह सब प्रैक्टिस करें। इस रिवीजन के अंदर I would not recommend you कि फुल सिलेबस टेस्ट दो, अभी फुल सिलेबस टेस्ट नहीं देना। जब आप 10 अप्रैल को ये पहली रिवीजन कर लोगे उसके बाद आप स्टार्ट करोगे अपनी थर्ड रिवीजन। इस रिवीजन में कंपैरेटिवली आपकी स्पीड तेज होएगी। अब आप पर सब्जेक्ट सिर्फ 5 डे दे पाओगे, तो अगेन इस 20 डेज को दो स्लॉट में बांटना पड़ेगा आपको 10-10 डेज के। फिर से वही चीज दो दो सब्जेक्ट्स आप करके उठाओगे, मगर इस बार आपकी रिवीजन कंपैरेटिवली फास्टर होएगी। जैसे टैक्सेशन की बात करूं तो यहाँ पर आप फ्लो charts की हेल्प लेनी शुरू कर देंगे इस रिवीजन के दौरान। आप कोशिश करेंगे हर चीज को जल्दी से जल्दी कवर अप करने की। इस रिवीजन के दौरान जैसे जैसे आप सब्जेक्ट कवर करते जा रहे हैं, यहां पर आप फुल सिलेबस टेस्ट देंगे। फुल सिलेबस टेस्ट एमटीपी जो आईसीआई का आता है इस अटेम्प्ट के लिए आएगा, वो भी साथ साथ आपको कवर करना है। तब तक आरटीपी भी आ जाएगा, आपका आरटीपी करना है। और एटलीस्ट मान के चलो दो टेस्ट तो आपको देने ही देने हैं फुल सिलेबस के इन दिनों के अंदर। जब आप मई की स्टार्टिंग में जाओगे, आपकी दो डिटेल्ड रिविजन हो चुकी हैं एंड I assume आपने फुल टेस्ट भी दे दिए होंगे। अब आखिरी 15 डेज मई के कैसे देखने हैं आपको? आखिरी 15 डेज में मैं आपको कहूंगा पहले पेपर नंबर 3 और पेपर नंबर 4 यानी कि कॉस्ट और टैक्स, इनको आप 8 दिन दे दीजिए। 15 में से 8 दिन इन दोनों को रिवाइज करना है। फिर जो आखिरी 7 दिन बचते हैं वो पेपर नंबर 1 और पेपर नंबर 2 को करना है। ऐसा मत कीजिए कि पेपर नंबर 1 पहले उठा लिया, आप पेपर नंबर 1 और पेपर नंबर 2 हमेशा एक साथ कीजिए। अगर 15 मई को पेपर है ना, 14 मई वाले दिन पेपर 1 पढ़ लेना, मगर टिल थर्टीन्थ ऑफ मई आप वही स्ट्रैटेजी अपनाओगे, पेपर नंबर 1 और पेपर नंबर 2 करोगे। इससे होगा क्या, पेपर नंबर 2 की ना आपकी प्रिपरेशन साथ साथ ही हो जाएगी, तो आपको वो जो 1 डे बिफोर द एग्जाम मिलेगा इतनी टेंशन नहीं आएगी लॉ वाले सब्जेक्ट के अंदर। वैसे भी लॉ वाला सब्जेक्ट पेपर नंबर 2 है, थोड़ा थ्योरी वाला है, तो बच्चों को, मेरे को पता है मेजोरिटी बच्चों को उससे डर लगता है। तो इस स्ट्रैटेजी से आप अगर आप ध्यान से देखो, एग्जाम से पहले आपकी ये सेकंड रिवीजन, ये थर्ड रिवीजन, ये फोर्थ रिवीजन, आपकी बढ़िया से 3 और रिवीजन हो जाएंगी and that would be the best. And अगर आपने अभी फेब एंड तक आपने क्लासेस खत्म करने की जरूरत, आ, आप ऑलरेडी क्लासेस खत्म कर चुके हैं, तो ये जो फेब का महीना है इसको भी अपनी आप रिवीजन के लिए यूज कर सकते हो। एंड इस तरह से अगर आप प्रिपरेशन करते हैं, believe me there is absolutely no chance paper मुश्किल बनाए, एग्जामिनर या इजी बनाए, आप क्लियर करेंगे ही करेंगे, क्योंकि अगर आपने इस वे में अपने आपको रिवाइज कर रखा है there will be no problem, exam tough आए या ईजी आए। अब आगे बढ़ते हैं, दो ग्रुप वाले बच्चे, अगर आप दो ग्रुप दे रहे हैं तो इस समय I assume आप अपने सेकंड ग्रुप की प्रिपरेशन कर रहे होंगे एंड आपका फर्स्ट ग्रुप की क्लासेस तो खत्म हो गई होंगी, आपकी फर्स्ट ग्रुप की क्लासेस आपकी खत्म हो चुकी होंगी, सेकंड ग्रुप आपका चल रहा होगा। तो आप टारगेट कीजिए, आप फिफ्टींथ ऑफ मार्च, मैं फिफ्टींथ मार्च इसलिए कह रहा हूं, फेब एंड इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि काफी सारे बच्चों ने सेकंड ग्रुप टिपिकली दिसंबर एंड जनवरी स्टार्टिंग, अ, वीक इसी में स्टार्ट किया है। तो फिफ्टींथ ऑफ मार्च आप टारगेट करेंगे, जब तक आप अपनी क्लासेस खत्म कर लेंगे, ऑलमोस्ट आप मान के चलो एक आधे सब्जेक्ट की कोई क्लासेस रह गई तो वो अलग बात है, फिफ्टींथ मार्च तक आपकी मेजोरिटी क्लासेस खत्म हो जानी चाहिए। एंड अभी से लेकर फिफ्टींथ ऑफ मार्च तक आप सेकंड ग्रुप पढ़ रहे हैं तो इसको साथ साथ साइमल्टेनियसली आपको रीड भी करते चलना है। ये नहीं है कि आप, आप क्लासेस देख रहे हैं और आप सोच रहे हैं मैं बाद में रिवाइज करूंगा, साइमल्टेनियसली आपको इसकी रिवीजन भी करनी है। अगर आपने फर्स्ट ग्रुप की क्लासेस के दौरान टिल दिसंबर एंड जो आपने फर्स्ट ग्रुप करी थी उसके साथ साथ आपने रिवीजन नहीं करी थी, उसके साथ रीडिंग नहीं करी थी, तो भाई बहुत भयंकर गलती करी है। आप रोज डेली बेसिस पर दो घंटे मान के चलो टू आवर्स साइमल्टेनियसली आपको ग्रुप वन भी रिवाइज करते रहना है।
Group 2 के साथ साथ आपको 2 घंटे मिनिमम, 2 से 3 घंटे मान के चलो, डिपेंडिंग ऑन, वैसे इन दिनों मुझे पता है हर कोई बच्चा घर बैठ के ही पढ़ रहा होगा, 2 से 3 घंटे आप ग्रुप 1 के लिए निकाल सकते हो। कोई भी एक सब्जेक्ट आप शुरू कर लो 15 मार्च तक, अगर आप रोज 2-2 3-3 घंटे फर्स्ट ग्रुप को दोगे तो एटलीस्ट दो, इसके 2 सब्जेक्ट्स तो आप अच्छे से रिवाइज कर पाओगे। इन एनी केस आप 15 मार्च को अपना ग्रुप, सेकंड ग्रुप की क्लासेस खत्म करते हैं तो यहां से आपके पास 2 महीने का टाइम बचता है, यानी 60 डेज का टाइम बचता है। अगेन इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, 40 डेज और 20 डेज। अब इस बार 40 डेज के अंदर आपको 8 सब्जेक्ट कवर अप करने हैं, दोनों ग्रुप करने। अनलाइक एक ग्रुप वाले बच्चे जिनके पास लिबर्टी होती है कि वो आराम से कर सकते हैं, यहां पर आठों सब्जेक्ट आपको 40 डेज में करनी है, यानी रफली पर सब्जेक्ट आपके पास 5 डेज बचते हैं। तो अगेन अगेन ऐसा नहीं करना कि एक एक सब्जेक्ट 5-5 दिन के लिए उठाते रहना है, 40 दिन को 20-20 के दो स्लॉट में बांटना है। 40 दिन कहां से हो गए, 15 मार्च से 40 दिन कह रहा हूं मैं, 20-20 दिन के दो स्लॉट में बांटना है। इसके अंदर फर्दर क्या करना है, 20 दिन के अंदर ग्रुप 1 करना है आपको, 20 दिन के अंदर ग्रुप 2 करना है आपको। इसके अंदर पहले 10 दिन के अंदर एक प्रैक्टिकल एक थ्योरी सब्जेक्ट, अगले 10 दिन के अंदर एक प्रैक्टिकल एक थ्योरी सब्जेक्ट, फिर ग्रुप 2 में भी एक प्रैक्टिकल एक थ्योरी सब्जेक्ट, एक प्रैक्टिकल एक थ्योरी सब्जेक्ट। मैं जो है रफली बोल रहा हूं आपको 10 डेज, ये एस्टिमेटेड ही है। जैसे आप में आपको लगता है कि टैक्स में थोड़ा ज्यादा समय लगेगा, सर हमें लॉ में या ऑडिट में या ई I S S M में शायद थोड़ा सा कम कंपैरेटिवली समय लगेगा, तो वो आप एडजस्ट कर सकते हैं। एक दिन अगर आपका एक्स्ट्रा टैक्स में जा रहा है तो कॉरस्पॉन्डिंगली आप दूसरे सब्जेक्ट में कम कर सकते हैं, बट रफली आपको इस तरह से प्लान करके चलना पड़ेगा। 40 दिन में आपको एक बार अपने सब्जेक्ट को रिवाइज करना पड़ेगा। उसके बाद आप पहुंच जाएंगे, मैं 40 के भी अगर मान सकता हूं, अगर आप अपने टारगेट से चुके तो 45 दिन हो जाएंगे, आप अप्रैल एंड में पहुंच जाएंगे। उसके बाद मई का महीना स्टार्ट हो जाएगा, आखिरी 15 या 20 दिन। इसके अंदर I would always recommend that आप, क्योंकि ग्रुप 2 के पेपर बाद में देने वाले हैं, आखिरी 15-20 दिन में पहले आप ग्रुप 2 के सब्जेक्ट्स की एक जल्दी से रिवीजन लगाएंगे, मतलब आपके पास होंगे ही सिर्फ ले दे के कितने 7 से 10 दिन रह जाएंगे, तो ग्रुप 2 के सब्जेक्ट्स की पहले रिवीजन लगाएंगे एंड उसके बाद ग्रुप 1 के सब्जेक्ट्स रिवाइज करेंगे और सीधा उसके बाद आपके 15 मई से ग्रुप 1 स्टार्ट हो जाएंगे। तो नो डाउट दो ग्रुप वाले बच्चों का शेड्यूल काफी टाइट रहेगा as compare to group 1 के स्टूडेंट्स। ग्रुप 1 वालों के पास लिबर्टी है 3 रिवीजन करने की, आपके पास लिबर्टी नहीं है, फिर भी आपको 2 रिवीजन तो टारगेट करनी ही करनी है। रिवीजन के लिए अगर कम समय रहेगा तो ऑब्वियस सी बात है आपके पास वो लिबर्टी नहीं रहेगी कि आप एक एक क्वेश्चन करके देख सकें। अगर आप अकाउंटेंसी कर रहे हैं, आप कॉस्ट अकाउंटेंसी कर रहे हैं, टैक्स कर रहे हैं, तो आप अब 40 डेज में अगर कवर अप करना चाहते हैं तो आप एक एक क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। तो आपको वहां पर यही अप्रोच अपनानी पड़ेगी कि आप फर्स्ट रिवीजन में आपने कुछ क्वेश्चंस हाईलाइट कर रखे थे इंपॉर्टेंट, सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखिए, कॉन्सेप्ट देखिए, प्रोविजंस पर फोकस कीजिए लॉ वाले सब्जेक्ट्स में, टैक्स वाले सब्जेक्ट में, and that's how you will be able to revise it. अब यहाँ पर जब आप ये रिवीजन कर रहे होंगे, इस दौरान आप में से काफी बच्चों के दिमाग में ये आएगा, यार अपने तो आठ सब्जेक्ट प्रिपेयर हो नहीं पा रहे हैं। तो उस समय आपके दिमाग में परमुटेशन कॉम्बिनेशन आएंगी। मैं बताता हूं क्या आएंगी। हर बार बच्चे कहते हैं सर हम ग्रुप वन अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं और ग्रुप टू का ना हम कोई एक या दो सब्जेक्ट प्रिपेयर कर लेते हैं। क्या सर ये स्ट्रेटजी सही है? मेरे हिसाब से देखो, फंडामेंटली अगर आप एक ग्रुप के साथ सिर्फ दो पेपर करके जा रहे हो ग्रुप टू के, इसका मतलब आपकी स्टार्टिंग से लेकर अब तक की प्लानिंग में कहीं ना कहीं कमी रही है, तभी आप आठ नहीं कर पा रहे हो प्रिपेयर। बट अब जो होना है हो गया, अब क्या करें सर, अब ग्रुप टू पूरा ही छोड़ दें या ग्रुप टू के दो पेपर करें? I would recommend, जब आपने ग्रुप टू की क्लासेस ले ही ली हैं, अगर ग्रुप टू आपने पूरा कवर अप कर ही लिया है, सिर्फ रिवीजन करने का समय नहीं मिल पा रहा, तो ग्रुप वन टू पूरी तरह से छोड़िए मत। आप ग्रुप टू के जो दो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हैं, कौन कौन से, एडवांस्ड अकाउंटेंसी और एफएम और इको वाला, आप टारगेट कीजिए इन दोनों को मैं प्रिपेयर कर लूं और मैं इस तरह से प्रिपेयर करूं कि मैं ग्रुप वन प्लस ग्रुप टू के ये दोनों पेपर को मैं एग्जेम्पशन लेने की कोशिश करूं। But this is something which is of the last resort. जब आपको लग रहा है कि नहीं यार अब बिल्कुल नहीं हो पा रहा है, तब जाकर आप अपने बोथ ग्रुप के प्लानिंग को इस तरह से चेंज कीजिए। अदरवाइज ये जो कॉम्बिनेशन होता है ना, एक ग्रुप बना के साथ में दो ग्रुप, सेकंड ग्रुप के दो पेपर कर लेना, उनमें एग्जेम्पशन लेने की कोशिश करना, ये टिपिकली मैंने काफी सारे स्टूडेंट्स को इस कोशिश में फेल होती देखा है, क्योंकि आपके पास कोई गारंटी नहीं है कि एडवांस्ड अकाउंट्स और एफएमई को पेपर इतना आसान आ जाएगा, आप एग्जेम्पशन ले आओगे वहां पर। तो उस वजह से मैं कह रहा हूं कि आप कोशिश तो यही करेंगे, अगर आप बोथ ग्रुप का प्लान लेके जा रहे हो तो इसी तरह से प्रिपरेशन करनी है और यही आपका इकलौता प्लान बन पाएगा। पंद्रह मार्च तक आपको किसी तरह से क्लासेस खत्म करनी है, उससे पहले खत्म कर पाएंगे तो और ज्यादा आपको रिवीजन के लिए टाइम मिल जाएगा। ठीक है जी। So this was all about CA inter eighth group और दो ग्रुप की डिस्कशन। अगर आपके दिमाग में कोई और क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आगे subject wise strategy, ABC analysis, tax की अमेंडमेंट्स के बारे में, टैक्स के जो रिवीजन, अ, मैं वीडियोस डालूंगा उसके बारे में आगे मैं आपको अगली वीडियोस में इन्फॉर्म करता रहूंगा। See you in the next video. This was Sanchit Grover with you. Thank you so much.